नमस्कार दोस्तों मैं हूं निर्जादों और आप देख रहा हैं टार्गेट नाइंटीनाइन क्लासेज। दोस्तों इस वीडियो में जन्वरी दुहजार उनईस से संबन्धित सभी मुहतोपूर्ण करण्ट फेर के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो आये वीडियो को सुरू करते हैं। आयूध निर्मानी बोर्ड के महानी देशक एवं अध्याच के रूप में किसने पदभार गरहन किया। सौरफ कुमार भारतिय सीनेमा के किस परसीध अभिनेता और लेखक का 81 वर्ष की आयू में कनाडा में निधन हो गया। कादर खान। कौन से दो देश अधिकारिक तोर पर युनेसको से अलग हो गएं। अमेरिका और इज्राइल। पाकिस्तान के परांतिय सरकार ने किस हिंदू धार्मिकस्थल को राष्टिय धरोहर गोंसित किया। पंज तीरत हिंदू धार्मिकस्थल। किरकेट कोच रामा कांत आचरेकर का निधन हो गया। वे किस दीगच किरकेटर के बचपन के कोच थे। सचीन तेंदूलकर केंद्रिय मंत्री मंडल के किन बैंको के बिलय को अपनी मंजूरी दे दी। बैंक अफ बलोद्रा बिजय बैंक और देना बैंक। चंद्रमा के दूसरी ओर अंदेखी ही से परयान उतारने वाले पहला देश कौन बना। चीन। सोभागे योजना के अंतरगत कितने राजियों में सौब परसेंट बिदूती करन पूरा हुआ। पचीस राजियों में। भारतिय साइंस कॉंग्रेस के 106 में वार्षिक समेलल का उदगाटन करते हुए किसने जय जवान, जय किसान, जय विग्यान तथा जय अनुसंधान का उदगोशना किया। परधान मंत्री नरेंद्र मोदी। 106 में भारतिय विग्यान कॉंग्रेस में एकजवीटर ओफ द इयर आवाड मिला। रच्छा अनुसंधान और विकास संगठन को। किस इयरपोर्ट का नाम बदल कर महाराजा वीर विक्रम मानिक्य किसोर इयरपोर्ट किया गया अगर ताला इयरपोर्ट को। अन्टार्टिका की सबसे उची चोटी मांट विंसन पर चड़ने वाली पहली महिला परवतारोही कौन बनी। अरुनीमा सिन्हा। पाकिस्तान द्वारा स्वदेश में विक्सित रॉकेट ए हैंड्रेड की सीमा क्या है सो किलोमिटर। आस्ट्रेलिया में टेस्ट सतक लगाने वाले पहले भरतिय किरकेट की पर कौन बने। रिशव पंत। चार जन्वरी को कौन सा दिवस मनाया गया। बिशु ब्रेल दिवस। परधान मंतरी नरेंद मोदी द्वारा किस जग दोलिता भी बैराज परियोजना का उदघाटन किया गया। मनिपूर। तीन बार हाफ मैन कप जितने वाले पहले खिलाडी कौन बन गये। स्विडीजर लेंड के रोजर फेरर। आस्ट्रेलिया के पर्थ में हाफ मैन कप 2019 का खिताब किस ने जिता। स्विडीजर लेंड ने जर्मनी को हराकर। प्रोकवडडी लिंग के छठे संसकरन का खिताब किस ने जिता। बैंगलूर वुल्स ने गुजरात जॉइंट्स को पराजित किया। आई पी लिंग मैं अब तक के सबसे युवा गोल करने वाले खिलाडी कौन बने। 16 वर्षिय भारतिय फुटबॉलर रोहित दानू। ओडिशा सरकार ने मिशन सकती वजना के तहट स्वेम सहायक समू। एस एच जी के लिए कितने रूपय तकरीन पर 0% ब्याज की घोशना की तीन लाख रूपय है। नई दिल्ली में सुरू नो दिवसिये 27 में 20 पूस्तक मेले का विशायक क्या है। रिदर्स वीद अस्पेशल निट्स। कैलिफोर्निया में आयो जीत 76 में गोल्डन गलोब। अवार्ड्स के तहट ड्रामा स्रेनी में सरुप्रथम अभिनेता तथा सरुप्रेश्ट अभिनेतरी का पुर्षकार किसने जीता। रामी मालेक तथा गलेन क्लोज। गोल्डन गलोब आवाड में किस फिल्म ने विदेशी भासा। श्रेनी में ससुरेश्ट फिल्म का पुर्षकार जीता। रोमा। भारत ने किस देश में 1948 के बाद पहली बार टेस्ट श्री जीता। अस्ट्रेलिया में। केंद्र सरकार ने महतोपूर्ण निर्ने लेते हुए आर्थिक रूप से पिछले सुवर्ण समाने उवर्गेके लिए सरकारी नोकडियों सीछन संस्थालों में कितने परतिसत आरच्छन दिये जाने की घोष्णा की। दस परतिसत भारत ने कहां में रन्नीती द्रिष्टी से महतोपूर्ण चाबाहार बंदरगाह का परिचालन शुरू किया इरान में। किंद्रिये मानो संसाधन विकास मंत्री परकास जावेडकर ने सैचिक एवं दोजहर उनिस बीस से जोहर नवोदय बिद्याले में कितने सीट बढ़ाने की घोष्णा की। पांच हजार सीटें। भारतिये बिज्ञान कॉंग्रेस का एकसो छौवा सत्र काहां में संपन हुआ। जलांधर में। अंतराष्टिये किर्केट परिशत का एकसो पाचमा सदस्य कौन बना। अमेर्की किर्केट संग यू एस एक किर्केट। कारे कालपूरा होने से पहले इस्थिपा देने वाले मलेसिया के पहले समराट कौन बने। सुल्तान मुहम्मद। एसिया प्रतियस पर्धात्मक संस्थाद्वारा जारी इज ओफ डोइंग बिजनेस में की स्राज को पहला अस्थान मिला। आंधर परदेश। ससस्त्र सीमा बल एस एस बी का महानी देशक किसे निवत किया गया। कुमार राजेश चंद्र अंतराष्टिय मुद्रा कोस आई एम एफ। पहली महिला मुख और सास्त्री का पदभार संभाला। गीता गोपिनात। खेलोए इंडिया इउथ गेम दुहेर 19 का आयोजन कहां किया गया। पुने महाराष्ट में। कहां में देश का सबसे लंबा सिंगल लेन अस्टील केबल संस्पेंशन ब्रीज। बिवरंगा पुल उद्घाटन किया गया। अरुनाचल परदेश। श्वर्णों को दस परसेंट आरच्छन वाला विधयाक राज सभा में कितने मतों से पारिध हुआ। 165 लोग सभा में 323 जारी खेनले पासपोर्ट सुचकांग 2019 में भारत को कौन सा अस्थान प्राप्त हुआ। 29 प्रथम पर जपान 10 जनवरी 2019 को कौन सा दिवस मनाया गया। विश्व हिंदी दिवस वर्ड एकोनोमिक फोरम के नुसार भारत कब तक विश्व का तिसरा सबसे बड़ा उभगता बजार बन जाएगा। 2030 तक वेनेजुएला के राष्ट पती पद की सफत किष्णेली निकोलस मादरो। भारतिय अंत्रिश अनुसंधान संगठन इसरो ने मिशन गगनेयान को कब लॉंच करने की घोष्णा की दिसंबर 2021। टोकियो ओलम्पिक के लिए सेफडे मिशन के रूप में किसे नामिद किया गया। बिजिंद परशाद वैस्ट। केंसरकार ने राष्टिय मानो अधिकार आयोग का नया महासचीव किसे निक किया। जैदीप गोविंद। 12 जनुवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है। राष्टिय युवा दिवस। ताइवान का नाया परधान मंत्री किसे निक किया गया। सू सैंग चैंग। राष्टपती रामनात कोविंद ने भारतिय सेना के जनरल की मानत पदवी से किसे समानित किया। नेपाल के सेना प्रमुख जनरल पूर्ण चंद्र थापा को। किस राज सरकार ने एक परिवार एक नौकरी रोजगार का सुभारम किया। सीकिम। मेसेडोनिया ने अपने देश का नाम बदल कर क्या किया। उत्री मेसेडोनिया गनराज। मध्य पहली भारत मधेसिया वारता का आयोजन कहां किया गया। उजबेकिस्तान इस्थित समरकंद में। आर्थिक रूप से पिछडे स्वर्णों को दस परती सत आरचन देने वाला पहला राज कौन बना। गुजरात। सुसीला देवी साहित्य पूर्शकार किसने जीता। नमीता गोखले उपनियास थिंग्स टू लीव बिहाइंड के लिए। पहला पिरिमेर बैडमिंटर लिंग पी बी एल का खिताब किसने जीता। बैंगलूर एरपोर्ट्स ने मुंबई रॉकेट्स को हरा कर। दिल्ली में पहली बार फिलिप कोटर प्रूडेंशियल समान से किसे समानित किया गया। परधान मंत्री नरेंडर मोदी को। सत्य जीतर लाइफ टाइम अचिवमेंट पूर्शकार किसे परधान किया गया। बुध देव दास गुपता। बीजय मर्चेंड ट्रोफी 2018 उनेश का खिताब किसने जीता। हर्याना ने जार्खन को पराजित कर। नरेंडर मोदी ने ओडिशा में कितने क्लो रूपए की विकास परियोजना का सुभारम किया। पंद्रसो क्लो रूपए। ग्लोबल एवियेशन समेलन। फलाइंग फोर ओल। विशय के साथ कहां में आयोजित किया गया। मुंबई। अंतराष्टिय किर्केट परिशद ने किसको अपना सी यो न्यूकत किया। मनुसाहनी। भारत मैनमार के बीच इंबेक्स दोयाठारा उनैस का यूधाव्यास कहां में शुरू किया गया। हर्याना के चंडी मंदीर मिलिटरी अस्टेसंत। गांधी संधी पुर्षकार से किसे न वाजा गया। यो हैई सासकावा। विश्वा संगठन का सदभावना दूत। फ्रेंको जर्मन मानोधीकार पुर्षकार किसने जिता। यू वेंसेंग चीनी वकील है। भारत में सबसे कम आयू के ग्रेंड मास्टर कौन बन गये। चेनई के डी गुकेस। परतिष्ठित लॉरियस वर्ड अस्पोर्ट आवार्ड के लिए नमांकीत होने वाली पहली भारतिये कौन बनी। महिला पहलवान बिनेस फोगाड। बिश्व का पहला मानो अधिकार को समर्पित टीवी चैनल कहां आरम हुआ। लंदन में। Artificial Intelligence में बिटेक सुरू करने वाला देश का पहला संस्थान कौन बना। IIT हैदराबाद जपान पूरुषकार 2019 से किसे समानित किया गया। डाक्टर रतन लाल को रच्छा मंत्री निर्मला सिता रमन ने मिलिटरी पूलिस में कितना परतिसत महिलाओं को भरती करने की गोशना की। 20 परतिसत। वर्ष दोजर बीस हैतु बीसो की पहली वस्तु कला की बैस्विक रायधानिक किसे गोशित किया गया। रियो डी जनेरियो ब्राजील। परधान मंत्री नरेंद मोदी ने कहां में भारतिय सिनेमा का राष्टिय संग्रहालय का उद घाटन किया। मुंबई में। पूने में संपन खेलो एंडिया यूथ गेम 2009। पदक तालिका में कौन सा राज पहले अस्थान पर रहा। महारास्ट। दूसरा पर हर्याना, तिसरा पर दिल्ली। खेलो एंडिया यूथ गेम 2009। सुभंकर खेलो इंडिया यूथ गेम 2019 सुभंकर जया और बिजया में सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल किसने जीता तैराक सिरीहरी नटराज साथ सुवन पदक खेलो इंडिया यूथ गेम 2019 में पहला गोल्ड मेडल तथा महिला वर्ग में पहला गोल्ड मेडल किसने जीता मोहमद राफ्य जिमनास्ट तथा परतिष्ठा सामत जिमनास्टिक में संसद रतन समान से किसे समानित किया गया संसद अनुराग ठाकुरको पंद्रहमा परवासी भारतिय दिवस समारो के मुख अथिती कौन थे मौरिशस के परधानमंत्री सिरी परविन जगनात दोस्तो अगर आप जेनल कंपरिशन के त्यारी कर रहे हैं तो जनवरी 2019 से लेकर अब तक की सारा करंड अफ्यर को फिर से इस वीडियो के प्लेइलिस्ट में जा करके आप रिविजन कर सकते हैं आईए आगे देखते हैं विश्व आर्थिक मंच 2019 की वार्षिक बैठा कहां संपन हुआ स्विडीजर लैंड के दाओस में आई सीसी आवाड 2018 के सर्फ्रेस्ट वन डे और टेस्ट खिलाडी के साथ सर्फ्रेस्ट विकेटर किसे घुंशित किया गया किरकेट बिराट कोहली को जार्खन के मुख मंत्री रहुवर दास ने वर्ष 2019 का बजट पेस किया 85,429 कलो रुपय का प्रथम सेख सौध अंतराष्टिय पूर्षकार के लिए किसे चुना गया भारत रत्म से समानित बैग्यानिक C.N.R. राओ वर्ष 2017 के परतिष्ठित सर्फ्रेस्वती समान किसे परदान किया गया गुजराती साहितकार सितांसु यस चंदर को A.P.J. कौलकाता लिटरेरी फेस्टिवल में उमन्स वयस आवार्ड से किसे समानित किया गया रंजनी मुरली सबसे तेज 101 दिवसी किरके बिकेट लेने वाले भारतिय गेंदवाज कौन बन गए मुहम्मद समी यस बैंक CEO और MD किसे निउक्त किया गया रवनित सिह गिल को किस किरकेटर ने अंतर राष्टिय किरकेट से सन्यास की गोशना की दचिन अफरिकी किरकेटर जोहांस बोथा ने 24 जनवरी को देश में कौन सा दिवस मनाया जाता है राष्टिय बालिका दिवस इंडिको का नाया CEO किसे निउक्त किया रोनो जाय दत्ता को पाकिस्तान का राष्टिय पे घोसित किया गया गन्ने का जूस को हिंदी की परसीद किस लेखा का निधन हो गया क्रिशना सोबती देश के दूसरे सबसे परतिश्चित नागरी समान पदम बीभूसन से किसे लोक गाईका को समानित किया गया तीजन बाई पदम सिरी से समानित होने वाले पहले भारतिये ट्रांजेंडर कौन है नर्त की नटराज राष्टपती भवन की ओर से वर्ष 2019 में कि इन तीन हस्तियों को भारत रत्न देने की घोष्ण की गई समाजी कार्ज करता नाना जी देशमुक जिनको मरनो परांत दिया गया गीताकार यवं संगिताकार भूपेस हाजारिका इनको भी मरनो परांत दिया गया तथा तेरह में राष्ट पती प्रणा मुखर जी को दिया गया। गतन दिवस के मौके पर किसे मरनुप्रांत असोख चक्र से समानित किया गया। लौंच नायक नजीर अहमद वानी को। ओक्सफोर्ड डिक्सनरी ने किस सब्द को वर्ष 2018 का हिंदी वर्ड ओफ द इयर चुना। नारिश सक्ति सब्द को। इंडोनेसिया मास्टर्स का खिताब किसने जीता। साइना नहवालने कैरो लीना मरीन को हराकर। संपन आस्ट्रेलिया ओपन 2019 में पूरुस तथा महिला एकल का खिताब किसने जीता। नुवाक जोकविच सर्विया तथा नाओमी ओसाका जापान की। जारी रिपोर्ट के अनुसर चीन के बाद बीसु में दूसरा सबसे बड़ा अस्टिलूत पादक देश कौन बन गया। जारी बीसु के मुलवान ब्रांड की सुची में भारत का सबसे मुलवान ब्रांड कौन बन गया। टाटा गुरूप। हिंदी भासा का सहित आकादमी पुरुसकार से किसे समानित किया गया। चितरा मुदगल को उपनियास पोस्ट बॉक्स नंबर दोसो तीन नाला सोपारा के लिए। जारी बैसिक भर्ष्ट अचार सुचकांग दुझे रठारे में भारत को कौन सा स्थान पर रखा गया। अठतर में संपन स्वास्त भारत यात्रा अभियान के तहत किस राज को अपनी सक्रिय भागिदारी के लिए सरस्रेश्ट राज का पुर्षकर दिया गया। तमिल नाडू को पकिस्तान की पहली हिंदू महिला सिविल जज कौन बनी। सुमन कुमारी। नमक सत्यागर असमारा काउद घाटन कहां किया गया। दांडी उजरात में। फेडरल बैंक का अध्याच किसे निउक्त किया गया। दिलीप सदर गानी को। दोस्तो अगर आपको वीडियो सलोल लग रहा है तो सेटिंग में आप अपना स्पीड को मेंटेन करके इस वीडियो को देख सकते हैं। मलेसिया के नए राजा के रूप में किसने सपत ली। सुल्तान अब्दुल्ला सुल्तान अहमद साह ने। दोस्तो अगर आपको एक वार में करंट अफेर कंप्लेट नहीं हो पा रहा है तो इस वीडियो को दुवारा रिवीजन के लिए भी देख सकते हैं। इसी के साथ आज का ये वीडियो समाप्त हुआ। तो फिर इसी उत्सा के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। थाइंक्यू धन्यवाद। साथ ही साथ चैनल को सब्स्राइब करना ना भूलें।